नमस्कार मेरे कन्या राशि के मित्रों, स्वागत है आपका anil sharma astrology टीवी में। और मैं लेके आया हूँ आपकी राशि और अप्रैल का मंथ। इस महीने में आपके लिए खास क्या होगा, सबसे पहले आपकी हेल्थ के बारे में बात करना चाहूँगा। तो निश्चित तौर पे ध्यान दें कि जिन भी लोगों को, जिन भी कन्या राशि के मेरे मित्रों को पेट से जुड़ी हुई समस्याएं हैं, जिनको एसिडिटी होती है, रिफ्लक्स जैसी समस्याएं हैं, जिनको गले से जुड़ी हुई समस्या है और या सीजनल प्रॉब्लम जिनको हो जाती है, मैं कहूँगा कि जरूर ध्यान दें क्योंकि सीजन चेंज हो रहा है और आपको अपने पेट का, अपने गले का बहुत सारा ध्यान रखना है ताकि आप अच्छी एनर्जी बना सकें, आप अच्छा काम कर सकें और आप जो अचीव करना चाहते हैं, आपका जो एम है वो आप इस महीने में उसको अचीव कर पाएँ, उस गोल को अचीव कर पाएँ। ये बहुत ज़रूरी बात है। आपके रिश्तों की अगर मैं बात करूं तो सबसे पहले एक्सटेंडेड फैमिली की बात करूं, जुपिटर आपके सेकंड हाउस में बैठे हुए हैं और ये जुपिटर का सेकंड हाउस में दिखाता है कि रिस्पॉन्सिबिलिटी, परिवार में बहुत सारी ऐसी चीज़ें हो सकती हैं, ऐसे काम आ सकते हैं इस महीने में जिसमें आपको पार्टिसिपेट करना पड़ सकता है और वहां पर आपको खुशी खुशी जो है बहुत कुछ करना होगा। हालांकि सेकंड घर का जो लॉर्ड है वो एट्थ हाउस में बैठा हुआ है, यानी कि आप जो एफर्ट बना रहे हैं कुछ लोग उसमें आपको व्यंग्यात्मक, यानी कि आपको पिंच करने वाली बातें, आपको हर्ट करने वाली बातें भी कह सकते हैं, आपको सुना सकते हैं। उनको शायद अब मौका मिल गया है, पर मैं कहूँगा आप हाथी की चाल चलें। आगे की बात आप समझ रहे हैं ना, जब हाथी चलता है तो गली में बहुत सारे कुत्ते उसके पीछे चलते हैं और उसके ऊपर चिल्लाते हैं, लेकिन हाथी को कोई अंतर नहीं आता है। तो इसी समय आप इस समय को आनंदमय बना दें। आप अपने अपने परिश्रम से, अपने विश्वास से, अपने प्रेम से सबको अपनी ओर खींच लें। ये बहुत जरूरी बात है क्योंकि जिन लोगों का काम होता है हमेशा दूसरों में किंतु परंतु करना, आप उनको नहीं बदल सकते, लेकिन उनके लिए आप क्यों बदलें, इसलिए आप इस समय में पूरा एफर्ट लगा दें। लेकिन अगर आप खुद ही ऐसी नेचर के हैं, जब आप भी किंतु परंतु करते हैं तो मुझे लगता है फिर ये मामला इस बार बिगड़ जाएगा। एक्सटेंडेड फैमिली में, आपके इमीडिएट फैमिली में कहीं ना कहीं कुछ ऐसी चीज़ें चल रही हैं, बस आपको खुशी खुशी इसमें पार्टिसिपेट करना है। अगर मैं आपके पराक्रम की बात करूं, पराक्रम की जब हम बात करते हैं तो ये बात होती है सिबलिंग की। बेसिकली सिबलिंग में हम देखते हैं कि मंगल की राशि और मंगल आपके सुख स्थान में बैठे हुए हैं, तो यहाँ पे आपके सिबलिंग जो हैं वो अच्छा परफॉर्म करेंगे, उनको अच्छा लाभ मिलेगा, शायद आपसे भी धन लाभ लेने में कामयाब हो जाएं, वो अच्छा धन कमा सकते हैं, उनकी लाइफ में चेंजेस आ रही हैं, तो ये एक अच्छी बात है। लेकिन कई बार आपके ही कंपटीशन में लोग आके खड़े हो जाते हैं, अगर ऐसी कुछ स्थितियां हो रही हैं तब आपको थोड़ा सावधान रहना होगा। हो जाता है कभी कभी ऐसा, लेकिन इसका मतलब ये नहीं है कि आप बिल्कुल मुंह मोड़ लें और आप इस चीज़ को लेके let down feel करें। Let them make their best कि वो अपने आप को बेहतर बना सकें, लेकिन आप अपना बेस्ट कभी नहीं छोड़ें, इस बात का आपने ध्यान रखना। तो सिबलिंग की ओर से कुछ ऐसे ऐसे समाचार हो सकते हैं जो आपके कंपटीशन में हो सकते हैं, लेकिन वो ग्रोथ करेंगे, उनकी प्रोग्रेस होगी, ये बात भी कहीं ना कहीं दिखाई दे रही है। अगर मैं आपकी मदर की बात करूं, फोर्थ हाउस में मंगल और शनि का आ जाना, कहीं ना कहीं घर के अंदर कुछ पास में हुई बातों को लेके फिर से चर्चा शुरू हो सकती है, कुछ तनाव की स्थिति हो सकती है, कुछ ऐसी स्थिति जिसमें मदर के ऊपर एक एक्स्ट्रा प्रेशर हो सकता है, वो स्ट्रेस फील कर सकती है, उनकी हेल्थ के कॉम्प्लिकेशन हो सकते हैं। शायद वो आपके साथ भी कुछ ऐसा बिहेव करेंगे जैसे उनको लगता नहीं है कि आप उनसे बात करें, या कुछ ऐसी बात हो तो जब वो चाहती नहीं है कि कुछ ऐसा मेरे से कहा जाए क्योंकि मैं परेशान हूँ, इसलिए दूर रहें। तो मुझे लगता है जहाँ पे एक अंडरस्टैंडिंग जो है वो अपनी आप को बढ़ा लेनी चाहिए, जिससे चीज़ें बेहतर होंगी। और उनका साथ तो हमेशा आपको मिलता रहे, आगे ही मिलेगा, लेकिन वर्तमान में आपको थोड़ा सावधान रहना होगा जिससे लाभ की स्थिति बनेगी। संतान की अगर बात करूँ तो पंचम भाव में केतु की स्थिति ये दिखा रहा है उन लोगों के लिए बहुत अच्छी बात है जो संतान की कामना किए हुए हैं इस वर्ष और इस महीने में। अगर आपके लेबर है तो निश्चित तौर पर संतान प्राप्ति और पुत्र संतान की प्राप्ति हो सकती है। हालांकि बेटी और बेटे में कोई अंतर नहीं है और बेटियां बहुत अच्छा कर रही हैं, बेटों से भी अच्छा कर रही हैं, इसलिए घर में जो भी जीव आ जाए, जो भी प्राणी आए, उसका welcome करना चाहिए। और अगर मान लीजिए कि आपके खुद के यहाँ संतान पैदा नहीं है तो आपके सिबलिंग के यहाँ हो सकती है, आपके यहाँ कोई आपका कुलीग हो सकता है, तो उनकी खुशी में आप अपनी खुशी जाहिर करें, उनको कंग्रेचुलेशन जरूर कहें, आप उनकी खुशी में आप साथ देते चले जाएं। आपकी जो संतान है निश्चित तौर पे वो बेहतर करेगी। लेकिन साथ ही साथ ये कहूँगा चंद्र केतु का एक ऐसा योग इस समय बन गया है जिसकी वजह से मैं कहूँगा कि कोशिश करें कि अपने बच्चों की हेल्थ का ध्यान रखें। उनको किसी तरह का कोई माइनर फ्रैक्चर आ सकता है, चोट लग सकती है, कानों की तकलीफ जो है इस समय परेशान कर सकती है, तो थोड़ा उनका आपको ध्यान रखना जरूरी होगा। और आपकी संतान जो एजुकेशन में है वो अच्छा करेगी ऐसी उम्मीद है, लेकिन कई बार ओवर कॉन्फिडेंस में बच्चे गलती भी कर जाते हैं, तो आपकी ड्यूटी बनती है प्यार से, मसला प्यार का है, बस प्रेम से आप उनको समझाते चले जाएं, सुलझाते चले जाएं और वो अच्छा करते चले जाएं, फिर बात बनती चली जाएगी। अगर मैं बात करूं आपके रिलेशनशिप की, आपके मैरिटल रिलेशनशिप की, तो मैं कहूंगा सूर्य सप्तम भाव में और शुक्र अष्टम भाव में बैठे हुए हैं। वहीं बुध जो आपके लगन के राशि के कारक हैं वो सेवंथ हाउस में रेट्रोगेट और कंबस्ट भी होंगे इस महीने में। तो रिश्तों में कहीं ना कहीं थोड़ी अनाकनी, आपकी बातों बातों में आर्गुमेंट हो सकता है, एक डिटैचमेंट, एक डिस्टेंस, जैसे हर एक दूसरे की बात को कह ही कैसे दिया, बस ऐसी स्थिति आ सकती है। मुझे लगता है कि ये समय कुछ ऐसा है कि जिसमें एक साथ रहना कई बार मुश्किल हो जाता है। अगर ऐसी स्थितियां आ जाती हैं तो मुझे लगता है शांति बनाए रखने में ही लाभ होगा। मुझे पता है कि आप गलत नहीं होते हैं, लेकिन ये कहना कि आप सही हैं दूसरा गलत है ये भी नहीं है, क्योंकि गलती दोनों ओर से होती है, कहीं ज़्यादा और कहीं कम हो ही जाती है। तो इस समय में अपने रिश्तों को बनाए रखना कहीं ना कहीं आपकी बहुत बड़ी रिस्पॉन्सिबिलिटी बन जाती है। और साथ ही साथ ये भी कहूँगा कि आपके पार्टनर की हेल्थ का भी यहाँ पे कुछ मसला जो है वो बना हुआ दिखाई दे रहा है। ये समय शादी के लिए बिल्कुल ठीक नहीं है, ये समय किसी रिलेशनशिप में जाने का नहीं है, ये समय आप अपने प्यार को जैसे कहते हैं ना प्रपोज कर दीजिए, कह दीजिए कि हाँ दिल की गहराई से कि अब मैं रेडी हूँ, तो मुझे लगता है थोड़ा संयम रखिए तो इसमें बात बनेगी, आपकी बात बनती चली जाएगी। और थोड़ा संयम जो है वो आपको सुकून देगा आने वाले समय। और कई बार कुछ जल्दबाजी में इस मामले में किए गए डिसीजन, आर्गूमेंट में पड़ जाना कहीं ना कहीं आप लोगों के लिए मुश्किल पैदा कर सकता है। वहीं अगर आपके फादर की बात करूं तो यहाँ पे मैं देख रहा हूं कि आपके नाइन्थ हाउस में टॉरस और उसका संबंध भी, तो कहीं ना कहीं फादर की हेल्थ को लेके, फादर के साथ संबंधों को लेके किसी भी कारण से कुछ मुश्किलें जो हैं वो आ सकती हैं। तो माता पिता इस समय दोनों ही ऐसी सिचुएशन में है, तो कोशिश करें उनके साथ आर्गूमेंट में ना पड़े। दूरी बन जाए तो कोई बात नहीं है, लेकिन अगर जब भी बात हो तो उनकी बात सुने। अगर वो कुछ ज़्यादा कह भी दे तो आप सुनकर आ जाएं, रिस्पॉन्स उनको पलट के आप जवाब ना दें तो ये बात आपके लिए अच्छी होगी। तो कुल मिला के आपको बहुत सारी चीज़ें इस बार मेंटेन करनी होगी। और मैंने बिगनिंग में ही कहा है कि इस बार बहुत कुछ आपके अगेंस्ट हो सकता है, लेकिन आपको खुशियों को संजोना है। आप उस एक पेड़ के साथ उगने वाली उस हर जो भी जड़ी बूटी है, जो भी घास है, उसको निकाल के फेंक देना है। बस आपको तो उस प्लांट का ध्यान रखना है जो आपने ग्रो करना चाहा है, जो आपने लगाया है, जिसके फूल और फल आपने लेने हैं, आप उसकी ओर ध्यान दें, बाकी की चीज़ों को आप ध्यान बिल्कुल ना दें। अगर आपकी बात करूं प्रॉपर्टी की, तो आपके जैसे मैंने कहा सुख स्थान में आपके मंगल और शनि दोनों ही बैठे हुए हैं, तो ऐसी स्थिति में अक्सर कर प्रॉपर्टी बेचने से बहुत लाभ होता है, बहुत लाभ होता है। और ज़मीन खरीदने में बहुत लाभ होता है। घर बेचकर ज़मीन लेना एकदम अच्छा होता है। वो लैंड चाहे फिर एग्रीकल्चर लैंड खरीदी जाए, या फिर वो घर के लिए प्लॉट खरीदे जाए, या कोई बिजनेस प्रेमिसेस खरीदा जाए, तो वो एकदम बहुत अच्छा हो सकता है। और अगर आप चाहते हैं कि भाई हमारे पास तो अपने रहने के लिए घर नहीं है तो क्या हम खरीद सकते हैं? जी हाँ, बिल्कुल आप उसको भी खरीद सकते हैं। अब समस्या आगे उसकी फाइनेंस की आएगी जिसकी हम बात करेंगे। अब साथ ही साथ गाड़ी की बात करूँ तो मैं ये कहूँगा कि ये समय गाड़ी बहुत सतर्कता के साथ ध्यानपूर्वक चलाएं, क्योंकि कहीं कुछ चीज़ें हो सकती हैं जो आपके लिए अच्छी नहीं है। और गाड़ी के अंदर जब भी कोई अनजान आदमी बैठता है, कई बार आपके फ्रेंड सर्कल में उनके फ्रेंड बैठ जाते हैं, तो ध्यान रखें कि जब भी आप गाड़ी लेके निकलें तो उसको एक बार चेक जरूर कर लें, गाड़ी की ब्रेक चेक कर लें। हम एक बार MOT करवाते हैं, उसके बाद भूल जाते हैं, तो कई बार कुछ चीज़ों को हमें इग्नोर नहीं करना चाहिए। हमारी रिस्पॉन्सिबिलिटी भी बनती है कि कहीं अगर कुछ कमी है तो उसको देख कर चलें। तो ये बहुत ज़रूरी बात आपके लिए रहेगी। गाड़ी बदलनी चाहते हैं जरूर बदल लीजिए, गाड़ी बदलाव में कुछ भी मुश्किल नहीं है, आप बदल सकते हैं, लेकिन सावधानी साथ में आपको रखनी बहुत ज़रूरी होगी। अब बात आ जाती है कैसे होगा ये सब, कैसे चीज़ें मैनेज होंगी, तो मैं कहूँगा कि निश्चित तौर पे धन के माध्यम से ही, धन के द्वारा ही ये चीज़ें बन सकती हैं। और आपके हाउस ऑफ प्रोफेशन में बैठे हुए हैं मरकरी बैठे हुए हैं, यानी कि उनको रिप्रेजेंट करते हैं आपकी rashi को भी, आपकी लगन को भी, और बैठे हैं सातवें घर में। तो ये दिखा रहा है कि आपके सामने बहुत सारे अपॉर्चुनिटी जो है आपकी ओर आ रही हैं, बहुत कुछ नया आ रहा है जो आप करना चाहते हैं, आपकी प्लानिंग है, आपके सामने प्रपोजल रखे हुए हैं, लेकिन क्या वो हो पाएंगे?
क्या उसमें सफलता मिलेगी, क्या बात बनते बनते रुक जाएगी? ऐसी ही कुछ स्थितियां इस महीने में बनने वाली हैं। कभी बात आगे बढ़ी है, कभी रुक गई है, कभी रिस्पॉन्स आया तो कभी किसी ने खबरसार नहीं ली, लेकिन इस सब के बावजूद आप खुद को मेंटेन कर लेंगे, आप बना लेंगे चीज़ों को, ये एक बहुत अच्छी बात है। और जब भी कभी मौका मिले निश्चित तौर पे आप इस न्यू वेंचर को, नई डील को, बिजनेस डील को, नए प्रमोशन को, नई रिस्पॉन्सिबिलिटी को आप पॉजिटिवली लें, घबराएं नहीं। कई बार स्ट्रेस हो जाती है कि मैं नहीं कर पाऊंगी, मैं नहीं कर पाऊंगा, ये कैसे होगा मेरी, मुझे लगता है कि नहीं, आप बहुत सारे सवाल करने की जरूरत नहीं है, क्योंकि आप कैपेबल हैं, आप कर सकते हैं। आप अपने ऊपर भरोसा रख के आगे बढ़ेंगे तो निश्चित तौर पे इसमें आपको सफलता मिलेगी और एक लाभ की स्थिति आप लोगों के लिए बन जाएगी। तो निश्चित तौर पे आपको इस ओर पूरा पूरा ध्यान जो है वो देना। तो कुल मिला के आपका बिजनेस, आपका करियर, आपकी जॉब एक नई ऊंचाई को की ओर बढ़ती हुई, छूती हुई दिखाई दे रही है। तो आपको पॉजिटिव, अगर ये बढ़ेगी, ये अच्छी होगी, तो निश्चित तौर पे आपकी धन की स्थिति भी अच्छी होगी। जैसे मैंने कहा कि जुपिटर आपके सेकंड हाउस में है, तो ये अपने आप में ये गारंटी कर देते हैं इस बात की कि यस आप मैनेज कर पाएंगे अपने फाइनेंस को। उसके बाद आप देखेंगे आपके लाभ के घर का मालिक चंद्रमा भी आपकी राशि के ऊपर है, तो कहीं ना कहीं बहुत सारी पॉजिटिव अपॉर्चुनिटी बिजनेस वाइज आपके सामने खड़ी है, जॉब वाइज खड़ी है। तो आपको अब कॉन्फिडेंस के साथ उनको अपनाना है, उनको टेक ओवर करना है और आगे बढ़ना है, जिससे बात बन जाएगी। छोटी यात्राएं आपके लिए भी रहेंगी, क्योंकि आने वाले दिनों में अचानक से यात्रा के योग बने हुए हैं। तो कुल मिला के इस महीने में कुछ हल्की फुल्की चीज़ें हैं जो बाहर की ओर से, दूसरों की ओर से आपको परेशान कर सकती हैं। पार्टनर की ओर से थोड़ा ध्यान रखेंगे, बस बाकी सब चीज़ें आपके हाथ में रहेंगी, आपकी प्लानिंग के हिसाब से रहेंगी। और अगर आप, जैसे मैं कह रहा हूँ, देख रहा हूँ, अगर उस तरह से आप करते हैं तो कोई भी मुश्किल आपको इस बार हरा नहीं पाएगी और ये महीना एक बहुत अच्छा मंथ आपके लिए साबित होगा। तो उपाय क्या करें? सबसे बड़ा हो जाता है कि उपाय करें। सबसे पहले आर्गुमेंट से बचें। दूसरा है कि अच्छे काम में देरी नहीं करनी चाहिए और खुशियों को संजोने का काम आप कर सकते हैं, उसको करें तो इससे लाभ होगा। अगर ये चीज़ें आपने मेंटेन की, इनको फॉलो किया तो निश्चित तौर पे आपको लाभ बनेगा। अब अंत में आ जाता है कि भाई हमारी तो कोई ऐसी समस्या ही नहीं है, हमारा तो सब अच्छा ही है। तो ये बहुत अच्छी बात है, क्योंकि आपकी जन्म kundli आपकी अपनी है, आपका अपना चार्ट है और मैं तो एक यूनिवर्सल चार्ट की बात कर रहा हूँ, ये ग्रह जो चेंज हो रहे हैं एक राशि के लिए या लगन के लिए उसकी बात कर रहा हूँ। तो आपका जो लगन है उसकी पोजीशन अलग हो सकती है, आपकी कन्या राशि या लगन होने से पोजीशन अलग भी हो सकती है, आपकी दशा, महादशा, अंतर्दशा कुछ अलग हो सकती है, आप किसी और ग्रह के अंदर में हो सकते हैं। अगर आपके साथ अब अच्छा हो रहा है तो आप इंजॉय करिए। अगर आपको लगता है कि ये समस्याएं मेरे साथ हैं तो आप मुझे कॉल कर सकते हैं, नंबर आपको मिल जाएगा यूट्यूब में। और उम्मीद करता हूं कि वीडियो में दी गई जानकारी आपको पसंद आएगी। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो निश्चित तौर पे इसे लाइक करना ना भूलें, चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। और मिलूंगा आपसे और बात करूंगा आपसे मई मंथ के राशिफल के साथ। तब तक के लिए नमस्कार।